हेलो एक बार फेड़ से आपका मेरे चानल में स्वागत है आज मैं बताने वाली हूँ जो की हम लोगों को नहीं करने चाहिए छोटी छोटी सी गलतियां हम लोग करते हैं रोज के कार्यों में खास करके पूजा करने के टाइम पूजा हम लोग कभी-कभी हडबडी में करते हैं या कभी-कभी हमारा ध्यान नहीं जाता है या कभी-कभी हम कंजूसी के वज़े से कुछ ऐसे काम कर देते हैं जो की हमें नहीं करने चाहिए इनके जो परिणाम होते हैं वो अच्छे नहीं होते हैं तो इस वज़े से कौन से कारे हमें नहीं करने चाहिए क्यों से कारे में हमें सावधानी बरतनी चाहिए किसी भी भगवान ने कभी भी ये नहीं कहा कि आप मेरे लिए अपने प्राण दो आप से जो नहीं हो सकता है आप वो करो जो भी करो पूरी स्रद्धा से करो और पूरे मन से करो दूसरी चीज सास तुम्हारे यहां यह नहीं होता है लेकिन बस यह होता है कि लोग अपनी सुविधा के अनुसार उसको बदल देते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हमारे यहां तो ऐसे होता है हमारे वहां वैसे होता है तो आपको ऐसा नहीं करना है सबसे पहले जान लेते हैं कि वो कौन सी गल मैं वहाट सारे दोपने फ़िरे देखा और गरपे वहाइसा दाशु करना थे धूब permissions छूर्म करा सब्हूती समत्रेश जतकी हैं मेर्षा, इसली बाषा या जहाएकर लाफ होती हैं दूसरा मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है करते हुए कि वो जो फूल होते हैं जो मतलब मालाएं चढ़ाते हैं भगवान को वो बिलकुल जब तक मुर्जा नहीं जाती जब तक एकदम कुमला नहीं जाती उनको उतारते नहीं हैं आप उनको साम के टाइम उतार दें या दूपहर के बाद जब आप देखें कि वो मुर्जा गई है तो आप उनको उतार दें भगवान पर मुर्जाए हुए फूल चढ़े नहीं रखने चाहिए आप ताजे फ्रेस फूल चढ़ाईए ताजे फ्रेस फूल जब तक वो ताजे रहते हैं देखने में सुंदर लगत आप लोटा खाली रख देते हैं आपको लोटा खाली नहीं रखना है आपको इस बात का विसेज ध्यान रखना है कि आप भगवान के पास हमेशा लोटा जल भर कर ही रखें खाली लोटा भगवान के पास नहीं रखा जाता तूसरी चीज एक आप जब भी पूजा की थाली सजाते हैं पूजा की थाली जब भी आप उसमें सब चीजे रखते हैं तो उसमें एक सबसे बड़ी गलती आप करते हैं कि आप उसमें कोई स्रीफल नहीं रखते हैं स्रीफल या तो हमारे आनारियल को कहा जाता है या फिर सुपाड़ी को आप कोई भी पूजा करते हैं बिना सुपाड़ी के कोई भी पूजा संपन्न नहीं होती है इसलिए आप सुपाड़ी अवस्थे रखें पूजा की सामगरी में जब भी आप पूजा करते हैं कोई बड़ी पूजा आप प्रति दिन की पूजा जल दूबती दिया वाली उसको छोड़के आप दूसरी अगर कोई पूजा कर रहे हैं तो आप उसकी ठाली में सुपाड़ी कत्ताई ना भूलें उसके बाद मैंने को नहीं करना है दीपक आपको दुबारा से धुल कर हाँ बिना धुला हुआ दीपक भी आपको इस्तेमाल नहीं करना है आप सुबह की पूजा करना है तो आप सुबह उसको दूलिए आप साम की पूजा करना है तो उसको साम को भी दूलिए बिना धुला हुआ दीपक आप को इस्तेमाल नहीं करना है और कई चीजे होती है छोटी-छोटी सी जो लोग कहीं जाते हैं कहीं कुछ करते हैं तो भगवान का प्रशाद उठाकर ब्रत में खा लेते हैं आपको भगवान का जो प्रशाद होता है वो ब्रत के दिन नहीं खाना है खास करके जो मूर्तियों पे चड़ा हुआ प्रशाद होता है आप उसको रख दीजिए किसी विवस्थित स्थान पर आप उसको जब परायन करिए आप अपना जब वृत समाप्त करिए तब आप उसी से अपना वृत खोल सकते हैं क्योंकि सत्य नरायन भगवान की कथा में भी कहा गया है कि जब आप कथा से उठ रहे हैं तब आप अगर प्रशाद नहीं खाया या प्रशाद का अप्तियाग कर रहे हैं तो उसके दूस्थ परिणाम आपको भुगतने पढ़ सकते हैं इसलिए आप जब भी बृत का समापन करें जब बृत की मतलब पुजा खतम करें आप बृत में जब हैं तब सिवलिंग पे चड़ा हुआ प्रशाद नहीं खाएं आप उसको रख दें संभाल कर रख दें आप जब परायान करें तो दूसरे दिन आप उसको ग्रहन कर सकते हैं तीसरी चीज अगर आप हवन की पूजा में बैठे हैं किसी भी चीज का आप हवन कर रहे हैं तो बिना महिला के मत बैठिए अगर आप साधी सुदा हैं तो आप अपने जोड़े के साथ ही हमन में बैठिए किसी भी हमन में आपको अकेले बैठना नहीं है दूसरी चीज अगर आप साधी सुदा हैं और आप किसी चीज का संकल्प कर रहे हैं तो अगर आप संकल्प कर रहे हैं या आप सा तो आप उन्हें फोन करके या उन्हें किसी प्रकार से सूचित कराईए कि आप इस बात का संकल्प करना है वो भी भगवान के सामने इस चीज के प्रार्थना करें साधी के बाद कोई भी तीर्थिस्थान कोई भी पूजा चाहे पतनी करें पतनी करेगी तब वो पूर्ण है उसका फलपती को मिलता है लेकिन अगर पती कर रहा है अकेले तो उसका फलपतनी को नहीं मिलता है तो आपको इस बात का भी विसेज ध्यान रखना है कि साधी के बाद आप जब भी कोई पूजा करें तो आप उसे इस्तरी के हाथ से ही संपन्न करवाएं या फिर आप उसे इस्तरी के साथ बैठ कर साथ मिलकर करें संकल्प लेना हो गया हवन हो गया ये तो इस तरह के बिना आपको करना ही नहीं है ये कुछ खास इंपॉर्टेंट बाते थी जो आपको विसेज ध्यान रखनी है और जो आपको अपने जीवन में लागू करनी ही करनी है आप धूबबती वाली बात अगर आप अपनाते हैं तो ये चीज आप ध्यान रखिए आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है तो ये थी मेरी द्वारत दी गई छोटी सी जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल को सस्क्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड सरकल में सेयर कर दीजिएगा ऐसी और जानकारी के लिए हमारे वीडियो को देखते र करता है